तो धर्मस्य तत्वम निहितम गुहाय, धर्म का तत्व बड़ा गुप्त है। सारे दुनिया के सदग्रंथ और मजहबों के ग्रंथ ले लो, एक आदमी का भी सर्वांगी विकास नहीं कर सकते। माँ के गर्भ में ऊंधे लटके, उस समय कई जन्मों की स्मृति थी। वचन दिया था कि अब बाहर आएंगे, बंदगी करेंगे, यात्रा करेंगे और मुक्त हो जाएंगे। समय बाट नहीं देखता, अब जवानी आ रही है, बुढ़ापा कब आ जाए। मंदिर में जाते हो आप, फूल ले जाते हो, फूल खिलते हैं, सुगंधी होती है, सुगंधिम पुष्टिवर्धनम, ज्ञान तंतु को पुष्ट देती और दिल को प्रसन्नता देते हैं। देव की पूजा करने का बहाना है, आपको पुष्टि मिल रही है, इसलिए भगवान और गुरु के लिए फूल ले गए। नहीं तो तुम्हारे फूलों से भगवान और गुरु के क्या मिल जाता है। आप गए मंदिर में या गुरु के द्वार, आप आरती करते हैं तो वातावरण में जो हानिकारक कीटाणु है स्वाहा हो जाते, हवामान शुद्ध मिलता है आपको। आप घंटी बजाते हैं, सर्प है या और जहरी जंतु हैं दूर चले जाते हैं। घंटनाद से आप में एक प्रकार का आह्लाद पैदा होता है, ध्वनि पैदा होती है और तालबद्धता से आपको आनंद आता है। आप आरती करते हैं तो राम जी की आरती करते हैं तो आपको राम जी का रीम शब्द आरती में बनाना अथवा तो राम का रा बनाना ज्यादा फायदा करेगा। आप देवी की आरती करते, भगवती की भव बना दिया अथवा एम बना दिया, श्री बना दिया देवी का। आप गुरु की आरती करते हैं तो आरती घुमाते हैं ना ऐसे, तो उसमें वो शब्द बनाया जाता है। जिस देव की आरती करते हो उसका बीज मंत्र एक आगे का अक्षर आरती में बनाया जाता ताकि उस देव की स्मृति और पूजा में आपको बरकत आए। अब कौन से देव का कौन सा बीज मंत्र पता नहीं है तो सब बीज मंत्रों का एक मुख्य बीज मंत्र है Omkar. आरती घुमाते गए, यूं करके आपने Omkar बना दिया। सभी देवी देवताओं के अंदर जो परब्रह्म परमात्मा है उसका स्वाभाविक नाम ओम है, ध्वनि। कई लोग आरती यूं करते रहते हैं, पता नहीं होता कि आरती में ये क्यों हिलाया जाता है। एक हिलाता दूसरा हिलाता, चल पड़ी परंपरा।
एक बूढ़ा ब्राह्मण पूजा कर रहा था, तो ज्यों वो पूजा के तख्ते पे बैठता तो कमर झुकी थी, तो झुकी कमर थी इसलिए उसके धोती की पाटली जो है ना बाहर आ जाती थी। अब वो बूढ़ा कहीं बाहर गया तो पोते को बोला, बेटा 3 दिन में बाहर जाऊंगा, तू ठाकुर जी की सेवा कर लेना, आबोटिया पहन के धोती पहन। पोता धोती पहनता और जब पूजा करने बैठता तो वो जानबूझ के निकाल के धोती का हिस्सा फिर पूजा करता, क्योंकि दादा की धोती निकली रहती। लेकिन दादा कुबड़े थे थोड़े, झुकने से निकल जाती थी, लेकिन पोते के परंपरा चल पड़ी। तो धर्मस्य तत्वम निहितम गुहाय, धर्म का तत्व बड़ा गुप्त है। सारे दुनिया के सदग्रंथ और मजहबों के ग्रंथ ले लो, एक आदमी का भी सर्वांगी विकास नहीं कर सकते। जयराम जी की धर्मशास्त्र एक दीपक है, लेकिन चित्र के दीपक की नहीं। आपकी जैसी कल्पना भावना होगी ऐसा अर्थ लोग है, और आप उसी सिद्धांत पे अड़ियल हो जाओगे। अगर गुरु के द्वारा ग्रंथ और शास्त्र पढ़ते हो तो समुद्र का पानी से जैसे आप चाय नहीं बना सकते, भोजन भी नहीं बना सकते समुद्र के पानी से, लेकिन वही समुद्र का पानी मेघ लेता है और बरसता है तो आप तो सब कुछ बना सकते उस जल से। ऐसे ही गुरु है मेघ, शास्त्र है समुद्र। गुरु उसी शास्त्रों से उठाता है, लेकिन अपनी गुरु परंपरा से जो उन्हें सूझबूझ आई है, तो जैसे मेघ पानी लेता है और उसकी खारास और दूसरे दोष ले निकाल के पानी बरसता है, वही गंगा यमुना होकर, तो पानी में तो खारास है, शास्त्रों में खारास नहीं है, लेकिन हमारे बुद्धि में जो दोष है तो फिर वो धर्म ग्रंथ का अर्थ भी वही करेगी। बुद्ध कहा करते थे कि आनंद, इतने लोग आते ना, मेरे को नहीं सुनते, अपने को ही सुन के चले जाते हैं। आनंद ने कहा, दो भाई, ये आपके लिए आते बनते, आपको ही सुनते हैं। बोले मैं दिखाऊंगा। सत्संग पूरा हुआ और बुद्ध किसी पीछे के रास्ते से आगे जाकर सत्संगियों की जगह पर खड़े हो गए। एक वैश्या सत्संग से लौट रही थी, पूछा कि तुमको कौन सी बात अच्छी लगी? आनंद को बोला तुम पूछो। बोले बुद्ध सचमुच में भगवान है। वो बोल रहे थे कि जाओ।
समय बीता जा रहा है, समय किसी का इंतजार नहीं करता, दिया हुआ वचन निभाओ। मैं भी अपने यार को वचन दे आई थी और समय बीता जा रहा है। बुद्ध अंतर्यामी, मुझे ये बात बहुत अच्छी लगी। बड़ी आसामी आने वाला था एक, और मैं अब तेजी से जा रही हूं। दूसरा आदमी गया, बोले आपने बुद्ध की कौन सी बात सुनी? बोले और तो सब अच्छा है, लेकिन क्या जचा? बोले समय किसी का इंतजार नहीं करता है, जो काम जिस वक्त करना है उसी वक्त कर डालना चाहिए, फिर पछताना पड़ता है। मैंने साथियों को के साथ प्लानिंग बनाया था, फलाने फलानी जगह पर यह करना है तिकड़म, अगर देर हो गई तो हो सकता है कि हम विफल हो जाएं, तो मेरे साथी इंतजार करे बिखर जाए, हो सकता है। बुद्ध भगवान ने मुझे प्रेरित कर दिया। तीसरा जाता था भिक्षुक, बोले तुम्हें क्या अच्छा लगा था? बोले बुद्ध ने क्या बढ़िया बात कही, वक्त किसी की राह नहीं देखता, खोया समय वापस नहीं आएगा। दुनिया की हर चीज समय देकर पा सकते हैं, लेकिन चीजें वापस लौटा के समय आप आयुष्य लंबी नहीं कर सकते। इसलिए अपने समय में अपना काम कर लो, दिया हुआ वचन निभाओ, वायदा किया है निभा लो। मां के गर्भ में ऊंधे लटके थे, उस समय कई जन्मों की स्मृति थी। वचन दिया था कि अब बाहर आएंगे, बंदगी करेंगे, यात्रा करेंगे और मुक्त हो जाएंगे। समय बाट नहीं देखता, अब जवानी आ रही है, बुढ़ापा कब आ जाए। बुद्ध ने संकेत किया, रिटायरमेंट आएगा तब आएगा, लेकिन अभी से मैं थोड़ा समय निकाल के साधना करूंगा। बुद्ध तो वही के वही, वैश्या ने अपना अर्थ लगाया, यारों के साथ जिसको जो तिकड़म करना था उसने अपना अर्थ लगाया, और साधक ने अपना अर्थ लगाया। सब अपने अपने को सुन के जाते।